एपिसोड की स्टार्टिंग में लिली डाय लिखती है और बताती है कि कैसेस की मौम ने उसको इंविटेशन दिया अपने सभी दोस्तों को इसर फाउंडेशन गुमाने के लिए और सबने मिल जूलके लिट्टो को पकड़ लिया जो कई बार रूब बदर रहा था जिसमें इन सब को काभी हाँ मज़ा आया लेकिन उसकी मौम सोड़ी जाक ओवर केर करती है जो से बिल्कुल पसंद नहीं है प्रोफेसर कुकु के घर के पास आज अएस अपने सभी पौक्यम को निला रहा है जहां ओ पिकाचु निला रहा होता है उससे निकलेवें सो बबल नेवी की लगती है ऐसे से बदाता है कि यह काभी मज़दार होती है जिसके वह खेल लग लगता है पिकाचु कि सफाई के कि यहां लाइकन रोग पारी से एक दम जेनरली नहारा होता है जो रोटों में कहता है तो बिल्कुल पीकाचु नहीं लग रहा है फिर लेटर बनाता है लेकिन रोटों कहता है कि इन्दों में कोई भी डिफरेंस नहीं है जिसके बाद वो जाक से लेटर को ट्राता है लेटर डर के उस टप पे पैर रख देता है जिसके बाद लाइकन रोग पूरा भीग जाता है और काभी गंदा भी हो जाता है ऐस कहता है गवरावद लाइकन र कोश्च कर रहा होता है कि उसे जानुष की नहीं किया है मैं सवाल लूंगा लेकि उतने दिर में पीछे घूम जाता है तब यह सुप्राइज वाली बात है कि तुम्हें प्याग उसक कैसे आ गया था मेरा मतलब लिटर नहीं प्याइज जानुष की नहीं किया था तब लोटों बोलता है मुझे सब्सक्राइज की उसका काइज और वह बजाता है फो की आपको यह पोई Lambora देता है कि तुम्हें कैसे लगेगा थो सब को समझ में आ जाता है तब एस कहता है कि मैं सुन पर काभी गर्व है लाइकन रोक ट्वाई डश्क वर्म सच में कभी कमाल की है ग्लैडियों यह देखे सच में सोख हो जाएगा वैसे ग्लैडियों अभी कर क्या रहा होगा जैसे आश जी बोलता है तब नभी उसकी पास आ प्रणीन करता ही नहीं है तो यह रहां ग्लाइडियोन कुछ पीयों के खड़ा है लेकिन तब इस लेसे करा येता है जिसके बाद उसा बाग जाते हैं एस उन्हें ठेंक्स भोलता है लेकिन वह पॉक्यमोन इनके आगया जाता और गुरायन लग जाता है एस बोलता है यह क्या है क्या पोकेमोंट फिर नैभी उसके पास कुछी कुछी जा रहा होता है लेकिन तभी वो इसको गुरायन लग जाता है जिसको देखके नैभी रोने लग जाता है और ग्लेडियों काफी सोक हो जाता है एस और पिकाचु से च एंस बोलता है तो ग्लेडियोन बोलता है कर यह अल्टर बीस्ट क्या रहे पता है तो ग्लेडियोन मैं सबसकता हूं लेकि मैं प्रोमिस किया है ग्लेडियोन ओर लोनाला से जिसके आहirmas है a try अब्धियोन बोलता है क्या अल्टर बीस्ट ने ये किया तो ग्याता है Episode तोड़ो ये देखो ये सोफ़ग लाइकेन रोक तब वो कहता है कि यह मिडड़े फोम है और नहीं मिंड़नाइट फोम यह क्या है तब ऐस connecting टाहें कि अलसे दूर की जगा है जिसके बाद वो बोलता है कि तुम्हीं कभी तो इससे मिलना चाहीए लिशी काफियाद अच्छा क कर रही है खासकर अब उसे पिकाची को टेच करना सुरू कर दिया है जिसके वाद में दिखा जाता है उसका पास्ट जब लिली पहली वार ग्लेडियों से मिली थी और एसको यह पाल लगा था कि यह दोनों भाई बैन है तब ग्लेडियों पुछता है और कुछ भी बता उसके लिली पोकियों को टस इसलीर नहीं कर पाती क्योंकि एक अल्टरा भी इसने उसके पर अटेक कर दिया था उस से पुछ न अथा credit अब चोटा था उन्फ जब भी गया था और मैं कुछ कर भी नहीं पाया लेकिन इस पोकीमोन सिल्वश लाइ ने उसे बचा लिया लेकिन वो काई जबरा आ गई थी जिसके बाद वो ट्रोमाटाइस हो गई समय के साथ उसकी यादे धुनली हो गई लेकिं उसका डर बना हुआ है वो बयानक पोकेमोन जिन्हों ने तना खतनाक डर बठाया उसकी लाइफ में मैं नहीं चाहता हूँ कि वो दुबाना से ऐसा कर पाए इसलिए मैं से प्रोटेक्ट करके रहूंगा और अब मुझे देखो मैं बिल्कुल पहले ऐसा नहीं रहा हूँ अब मैं पोकेमोन ट्रेनर बन चुका हूँ जो टाइम के साथ स्ट्रोंग और स्ट्रोंग होते रहेगा जिसके बाद मैं हर एक अल्टर अबिस्ट को डिफीट कर दूँगा और उनको उनी की दुनिया में वापिस बीच दूँगा और हो सकता है कि मैं उनकी एक्जिस्टेंसी मिटा दूँ तब एस बोलता है बिल्कुल नहीं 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 कोई खचनाग पोकेमोन नहीं है तब वो कहता है तुम ऐसा कैसा कह सकती हो अभी नेवीरियम ने असली करण दिखाया नहीं है जब वो अल्टर अबिस्ट बन जाएगा मैं इसको भी नहीं छोड़ूँगा मैं हार एक पोकेमों डिफिट कर दूँगा फिर वो कहता है मैं और मेरा पोकेमोन तब वो कहता है क्या सिलवल लाए तब वो कहता है हाँ ये अल्टर अबिस्ट को डिफिट करने के लिए बना है जिसको सुनकि एस का भी सोख गयाता है क्या बना है? तब वो कहता है, मैंने काफ़ी कोई बता दिया है, तुम बताओ, तुम यहाँ पाचाना से टपकी हो, वो भी एक Ultra Wish की Alc, मैं जाना जाता हूँ क्यों? एस कहता है क्यों खेर छोड़ो तुझी यह उताओ कि तुम कौन हो तब वो कहता है मैं हूँ एस पैर टाउस से मेरा बतलब यह नहीं था मेरा बतलब है कि तुम कौन हो जिसके पीछे अल्टा भी श्पोक्यों पड़े हैं वो तुम मैं इंतर अंटरस क्यों ले रहे हैं और क्या बैटल तब वो कहता है तुम मेरे बारे में जानना है ना तो तुम बैटल करो मिर से और तुम खुद पर लगा लो कि तुम्हें मेरे बारे में क्या जानना है तब वो बोलता है इसमें कोई सैंस नहीं लग रहा है लेकिन एस बोलता है इस हिल्वाल लाइक के लिए एक तो इस वीडियो को लाइक कर दो और यहां रोटों में इंतियार कर रहा होता है कि एस और सके सब इस पोकिमोन बाविस नहीं आए है तो उसी कुछ करना होगा फाइनली वो इन्वेस्टिगेसन के निकल जाता है डिरेक्टिव लाकी की ड्रेस पैन की और वो इस बाद लेटन को अबना एसिस्टेंट मना चाता है लेग लेटन मना कर देती है तब उसका दारम बचता है और उसी याद आता है कि या तो इस डिरेक्टिव लाकी का एक स्पेसल अप्सोड आएगा जिसे वो मिस नहीं करना चाहेगा जिसके बाद वो टीवी देखने चला जाता है और यहाँ बैटल स्टार्ट होने वाली होती है एस लाइकन रोक को चुनता है और ग्लेडियोन बोलता है लाइकन रोक तुम्हें करता है किसे जाना चाही है जिसके बाद वो देखता है कि वो पहले से आग रोग कर चुका है जिसके बाद वो कहता है आज वो पोक्यमोन आएगा जिसने मास्क पैन रखा है सिल्वल आए मैं तुम्हें चुनता हूँ वैसे गलेडियोन के तीनों से पैले एक बैलेडियोन से अख फ्रेनर भी है जिसके बोलने पे ये कफी एकसेटमें दिखा रहा होता है कि वह पैले आख अट्रेजर बन चुका हूँ गलेडियोन बोलता है ये में कुछ मैज़ा बात थी Western Hero change जाता है तो वो कहता है यहां पांद रोग विश्ट जाता है फिर वो कहता है हमें आल्टरविष को और नहीं होगा क्रश्ट लो युज करो जिसके ऑद्बाकर की बाइट करने वाला होता है लेकिन वह उपनिंग को खुर कर देता है और इसको पर काउंटर कर देता है फिर आप अज़ और ऐसे लोग से गर करके उसे । कर देता है फिर गलेडियोन बोलता है ये सबसे बड़ीया डिफेंस होता है यी возможность की है उसके बाद वो बाइट मुन सरहर कर ने हो पर गोरी में गता है यिसके बाद वह पानी में Ce feel कृ जाता है उसकues चाले आके दोआर रायड हो जाती है यह चीजह समझ जाता है उसे लगता है कि यह बैल्ल ना होके एक वाइल बैल बैल लगने लगी थी थोड़ी उत्मार खाने के बाद वाईटनों यूज करता है जो पर डायाट खिट होता है जिसके पास ग्लेडियोन के और पोकीमोन आने वाले होती हैं लेकिन ग्लेडियोन उन्हें रोक देता है वो यह देखना चाहता था कि सिर्वल लाई से कैसे अन्य करेगा और एस वहाँ पर लाइगंडो को कंट्रोल कर रहा होता है और नवी कवी डर लगता है जिसके रोने से एक वेव निकलती है जिसका पावर सच में काभी कमाल का होता है ग्लेडियोन भी देखके अन्हान हो जाता है कि ये नवी की पावर है लेकिन इसी कारण से लाइगंड्रोग के सारे डस्ट हट जाटे आते हैं और वेटन ठीक हो जाता है फिर वह ब फिर एज एकसर रोग यूस करने हो कहता है जिसे वो डौच कर ज्याता है अब दू़ार यूजझ करने हो लेकिन वो इस बार करा णर कर लेता है लेकिन उसके दो हाथ गौल डासे में होता है जिसका रंढोर 0,4 वह वानिय टेयोग कर देता है क्रता है बैटलब रहेखो तो तुम्हें पूछ रहा हूं कि तुम इतला में बहुता है तुम नए बता होगी तो वो कहता है हाँ तुम्हें सही कहा अब मैं नए बताऊँगा जिसके बाद ग्लाइडियों चला जाता है और यहां से एस भी जाने वाला होता है लेकिन वो जब देखता है कि उसे खुछ नहीं बता कि वो कहां पर है और दूसरी बात नहीं भी सोच चुका है जिसकी वेशे अब उसे जाने का कोई आसा नहीं मिल रहा है और ऐसे जर्णी चलती रहेगी जब नभी उड़ जाएगा तो एपिसोड को रिव्यू करने से पहले अगर आप बूल चुके वीडियो को लाइक करना तो सिल्व वीडियो कर दीजी लाइक और चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब तो इस एपिसोड में कभी कमाल की वैटल देखने हो मिली बैलिल की वीच मे पराव यह एपिसोड था और लिली का ट्रोवा हो और लाइकन रोक कि नीव पावर के आप अलगा और सिल्व वीडियो के वारे में पालगा की से सिल्व लाइब बोलते हैं फिर टाइप नल क्योंकि दोने एपिसोड में इन्हें अलग लग लग नाम दिये गए हैं तो इस एपिसोड में सप्राइजिंग बैटल और इन सब के पॉइंट मिला के 10 आप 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 10 मिलते हैं यह एपिसोड बन जाता है बेस्ट एपिसोड